तो दोस्तों WPL 2024 में कल एक बड़ा रोमांचक मुकाबला रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर और दिल्ली कैपिटल्स के बीच खेला गया। इस रोमांचक मुकाबले में जहां दिल्ली कैपिटल ने एक सौ इक्यासी रन बनाए, रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर को एक सौ बयासी रनों का लक्ष्य मिला, लेकिन रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर जो है एक सौ अस्सी रन बना पाई और दिल्ली कैपिटल मात्र एक रन से ये मैच जीतकर अपनी जगह प्लेऑफ में पक्की कर ली। इस मैच के बाद दो टीमों ने WPL 2024 के प्ले ऑफ में ऑफिशियली क्वालिफाई कर लिया, तो एक टीम जो है प्ले ऑफ से बाहर हो गई है। तो ऐसे में कौन सी दो टीमों ने प्ले ऑफ में क्वालिफाई किया है, कौन सी और टीम है जो प्ले ऑफ से बाहर हुई है, रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर को प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए अब कितने अंक और चाहिए, इस वीडियो में आपको सभी जानकारी जो है मिलने वाली है। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों WPL से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है मिल जाएगी। तो आइए चलो वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं उन दो टीमों की जो WPL 2024 के प्लेऑफ में ऑफिशियली क्वालिफाई कर चुकी है, जिनमें है मुंबई इंडियंस और दिल्ली कैपिटल। दिल्ली कैपिटल्स और मुंबई इंडियंस ये दोनों टीमों ने WPL 2024 के प्लेऑफ में क्वालिफाई कर चुकी है। दोनों ही टीमों ने सात सात मैच खेलने के साथ साथ पांच मैच में जीत दर्ज करके दस दस अंक हासिल कर लिए और दस दस अंकों के साथ ये दोनों टीमों ने WPL 2024 के प्लेऑफ में जगह पक्की कर ली है। अभी दोनों टीमों को एक एक मैच और खेलें और जो भी टीम अपना आखिरी मैच जीत करके पॉइंट्स टेबल में पहले नंबर पर फिनिश करती है वो WPL 2024 के फाइनल में पहुंच जाएगी। और अब बात करते हैं उन दो टीमों की जिनमें से कोई एक टीम जो है WPL 2024 के प्लेऑफ में क्वालिफाई करेगी, जिनमें है रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर और UP Warriors. Royal Challengers Bangalore और यूपी वॉरियर्स दोनों ही टीमें अब तक सात सात मैच खेली है और इन सात सात मैचों में खेल करके तीन तीन मैच में जीत के साथ छह छह अंक हासिल किए। जहां रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर का नेट रन रेट प्लस में है तो यूपी वॉरियर्स का नेट रन रेट जो है माइनस में। भी दोनों टीमों को एक एक मैच और खेलें और उस मैच में इस टीम को जीत करके दो अंक और हासिल करना है, तब इन टीमों के पास आठ आठ अंक हो जाएंगे और आठ आठ अंकों के साथ ये टीमें प्लेऑफ में क्वालिफाई कर सकते हैं। लेकिन दोनों टीमों के लिए नेट रन रेट काफी ज्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है। अगर दोनों ही टीमें अपने आखिरी मैच में जीत दर्ज करती है तो फिर नेट रन रेट जिस टीम का बेहतरीन रहेगा वो टीम प्लेऑफ में क्वालिफाई करेगी। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के चांसेस है 50 से 60 परसेंट नजर आ रहे हैं, जबकि यूपी वॉरियर्स के प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के चांसेस है 40 से 50 परसेंट दिखाई दे रहे हैं। वहीं अब बात करते हैं उस टीम की जो प्ले ऑफ की रेस से लगभग बाहर हो चुकी है, जो कि है गुजरात जायंट्स। गुजरात जायंट्स छह मैच खेले और इन छह मैचों में खेल करके एक मैच में जीत के साथ दो अंक हासिल किए। अभी इस टीम को दो मैच खेले और दो मैचों में जीत करके चार अंक और ये टीम हासिल करती है, तो इस टीम के पास छह अंक होंगे और छह अंकों के साथ प्ले ऑफ में जगह बनाना काफी ज्यादा मुश्किल नजर आ रहा है। तो ऐसे में गुजरात जायंट्स है जो ऑलमोस्ट प्ले ऑफ की रेस से बाहर हो गई है। दोस्तों ये रहा WPL 2024 के प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने का पूरा सिनेरियो। तो आपको क्या लगता है मुंबई इंडियंस और दिल्ली कैपिटल में से कौन सी एक टीम रहेगी जो पॉइंट्स टेबल में पहले नंबर पर फिनिश करने के साथ साथ फाइनल में पहुंच जाएगी? वहीं यूपी वॉरियर्स और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर में से कौन सी वो तीसरी टीम रहेगी जो WPL 2024 के प्लेऑफ में क्वालिफाई करेगी? कमेंट करके आप हमें जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतने, अगर आपको वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.